दोस्तों जिन्दगी है तो सुख और दुख भी है लेकिन कई बार कई गलतिया हमारे जिन्दगी बदल कर रख देती है ऐसा ही कुछ एक महिला के साथ हुआ दरसल ये कहानी है मेरी मेकार्डी नाम की एक औरत की मेरी मेकारडी पहले तो बिमार हुई और फिर उन्होंने अपनी आवाज हमेशा के लिए खो दी अब आप सोच रहे होंगे कि भला बिमार होने का आवाज जाने से क्या संबंध है तो चलिया आपको पूरा मामला बताते है मेरी ने बताया कि एक दिन जब सूबो वो उठी तो उन्हें सरदी और जुकाम था एक दो दिन में जाज के बाद पता चला कि उन्हें ब्रोकाइटीस है एक हफते तक गले में खराश रही और तेज बुखार भी रहा उसके बाद बुखार तो ठीक हुआ और फेफडो का संक्रमन भी खतम हुआ और तब्यत सुधर ने लगी लेकिन एक दिन उन्हें पता चला कि उनके गले में तीन पेसे का सिखका फसा है ये घटना साल 1970 की है और उस वक्त मेरी 12 साल की थी ब्रिटन में जन्मी मेरी अपने परिवार के साथ ओस्टेलिया आ गई वहां दिरे दिरे वहां की भाषा सिखने लगी और एक नई जिन्दगी शुरू करने लगी लेकिन एक महिने में ही उनकी पूरी दुनिया बदल गई ज्यान देने वाली बात यह है कि लगबग 6 हफ़ते बाद भी गले से आवाज नहीं निकली धीरे धीरे मेरी ने ये मान दिया कि अब वो कभी नहीं बोल पाएगी धीरे धीरे मेरी अवसाद का शिकार हो गई वो ना ही रो सकती थी और ना ही किसी बात पर अपना गुसा जाहिर कर सकती थी उन्होंने कहा कि आवाज जाने की वज़े से मैं बिलकुल अकेली हो गई और 14 साल की उम्र में मैंने आत्महत्या की भी कोशिश की उसके बाद उन्हें मानसिक रोगियों के अस्पताल बेज दिया गया जब वो 25 साल की थी तब एक दिन उनकी तब्यत अचानक खराब हो गई उन्हें खांसी आने लगी और उनके मूँ से खून आने लगा तब उन्हें पता चला कि उनके गले में कुछ फसा है डोक्टर ने देखा कि मेरी के गले में एक बलगम का टुकड़ा जैसा कुछ फसा था जब डोक्टर ने उसे बाहर निकाला तो देखा कि वो बलगम नहीं बलकि तीन पेसे का एक सिक्का था मेरी के गले में ये सिक्का 1960 से फसा हुआ था लेकिन उन्हें बिलकुल भी पता नहीं के ये सिक्का उनके गले में कैसे फसा था गले से सिक्का निकालते ही मेरी की आवाज वापस आ गई और उसे अपनी नई दुनिया अपनी नई जिन्गी वापस मिल गई तो दोस्तों आपको इस वीडियो में से कौन सी बात सबसे ज़्यादा पसंद आई आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए ताकि हर एक इंट्रे झाल